इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। इस टेबलेट डीटी को भूजन के साथ लेना चाहिए। इसे हर दिन एक ही समय पर पानी के साथ पूरी तरह से निगला जाना चाहिए। आपका डॉक्टर निरनय लेगा कि इस दवा की कितनी खुराक और आपको उसे कितनी बार लेना चाहिए। वे कितना अच्छा काम कर रहे हैं। इस आधार पर यह समय समय पर बदल सकता है। अधिकतम लाब पाने के लिए आपको इस दवा को नियमित रूप से लेना चाहिए। भले ही आप ठीक महसूस करें। इस दवा के सबसे सामाने साइड इफेक्ट हड्यों की डेंसिटी में कमी, वजन बढ़ना, मूड बदलना, पेट खराब होना और व्यवहार में बदलाव हैं। अगर आप इनसे परेशान हैं या इन में कोई सुधार नहीं हो रहा है, तो अपने डॉक्टर को बताएं। ओमना कॉटल तीस टैबलेट डीटी आपके संक्रमन से मुकाबला करने की क्षमता को प्रभावित कर सकता है। अगर आपको बुखार या गले में खराश जैसे संक्रमन के कोई लक्षन हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएं। अपने डॉक्टर को किसी भी मेडिकल समस्या के बारे में बता दें जो आपको है, विशेश रूप से खराब रक्त संचार, डाइबिटीज और इम्यून सिस्टम समबंधी समस्याएं और अन्य दवाओं के बारे में विशेश रूप से स्टेरोईड। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। कर दो